प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
2 मार्च मंगलवार, पहला पाठ, नबी ईसायास का ग्रंथ, अध्याय 10, वाक्यांश 16 से 20। भलाई करना सीखो, न्यायी बनो। सोदोम के शासकों, प्रभु की वाणी सुनो। गोमोरा के लोगों, हमारे ईश्वर की शिक्षा पर ध्यान दो। अपनों को धो और शुद्ध हो जाओ। अपने कुकर्मों को मेरी दृष्टि से ओझल कर दो। बुराई करना छोड़ दो और भलाई करना सीखो। न्यायी बनो, पद दलितों की सहायता करो, अनाथों को न्याय दिलाओ और विधवाओं की रक्षा करो। प्रभु कहता है, आओ और मेरी बात पर विचार करो। तुम्हारे पाप सिंदूर की तरह लाल क्यों ना हो, वे हिम की तरह उज्जवल हो जाएँगे। वे किरमिच की तरह मटमैले क्यों ना हो, वे ऊन की तरह श्वेत हो जाएँगे। यदि तुम आज्ञा पालन स्वीकार करोगे तो भूमि की उपज खाकर तृप्त हो जाओगे, किंतु यदि तुम अस्वीकार कर विद्रोह करोगे तो तलवार की घाट उतार दिए जाओगे। यह प्रभु की वाणी है।
संत मत्ती के अनुसार प्रभु यीशु का पवित्र सुसमाचार 23वां अध्याय पद संख्याएँ 1 से 12 तक। उस समय यीशु ने जन समूह तथा अपने शिष्यों से कहा, शास्त्री और फरीसी मूसा की गद्दी पर बैठे हैं, इसलिए वे तुम लोगों से जो कुछ कहें वो करते और मानते रहो, परंतु उनके कर्मों का अनुसरण ना करो, क्योंकि वे कहते तो हैं पर करते नहीं।
वे बहुत से भारी बोझ बांधकर लोगों के कंधों पर लाद देते हैं, परंतु स्वयं उंगली से भी उन्हें उठाना नहीं चाहते। वे हर काम लोगों का ध्यान आकर्षित करने के लिए ही करते हैं। वे अपने ताबीज चौड़े और अपने कपड़ों के झब्बे लंबे कर देते हैं। भोजों में प्रमुख स्थानों पर और सभागृहों में प्रथम आसनों पर विराजमान होना, बाजारों में प्रणाम प्रणाम सुनना और जनता द्वारा गुरुवर कहलाना, ये सब उन्हें बहुत पसंद है। तुम लोग गुरुवर कहलाना स्वीकार ना करो, क्योंकि तुम्हारा एक ही गुरु है और तुम सब के सब भाई हो। पृथ्वी पर किसी को अपना पिता ना कहो, क्योंकि तुम्हारा एक ही पिता है जो स्वर्ग में है। आचार्य कहलाना भी स्वीकार ना करो, क्योंकि तुम्हारा एक ही आचार्य है, अर्थात मसीह। जो तुम लोगों में से सबसे बड़ा है वो तुम्हारा सेवक बने। जो अपने को बड़ा मानता है वो छोटा बनाया जाएगा, और जो अपने को छोटा मानता है वो बड़ा बनाया जाएगा। यह प्रभु का पवित्र सुसमाचार है। क्रिस्त प्रभु की जय। यीशु में मेरे प्रिय भाइयों बहनों, यह तपस्या काल यानी चालीसे की यह अवधि हम सब के लिए पश्चाताप करने, प्रभु की ओर मुड़ने की अवधि है। प्रभु हमारा आह्वान करता है कि हम पश्चाताप करें, पाप को त्यागे और पुण्य के रास्ते पर चले। आज के पहले पाठ में हमने सुना, यशायाह नबी कहते हैं, पाप करना छोड़ दो, भलाई करना सीखो, न्याय के अनुसार आचरण करो। तो पाप क्या है? न्याय के विरुद्ध यानी अन्याय करना, यही पाप है। जो गरीब है, जो कमज़ोर हैं, उन्हें दबाना और उनका अधिकार छीन लेना, यही पाप है। आज के पाठ में सोदोम और गोमोरा के शासकों को और वहाँ की प्रजा को यशायाह नबी के माध्यम से ईश्वर ये आदेश देते हैं और हम सबको ये आदेश देते हैं कि पाप के रास्ते को, यानी अन्याय के रास्ते को छोड़ दे और उसके बदले में न्याय के रास्ते को अपनावे और ख़ास करके पद दलितों की सहायता करो, यानी जो शोषित है, जो अन्याय के शिकार हैं, उनका साथ दो, उनका सहारा बनो और उनके अधिकार के लिए, उनके न्याय के लिए मांग करो और संघर्ष करो। और आगे इसायास कहते हैं, अनाथों को न्याय दिलाओ। समाज में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके कोई सहारा नहीं है, उन सब का सहारा बनना ये पुण्य कार्य है। और साथ-साथ विधवाओं की रक्षा करो। तो विधवाओं, अनाथों और शोषितों का साथ देना यही पुण्य कार्य है, यानी अन्याय के खिलाफ लड़ना और न्याय का साथ देना यही हमारा कर्तव्य है। और अन्याय जो करता है, जो पाप जो करता है, वो यदि क्षमा मांगे तो उसे क्षमा दी जाएगी। ऊन का रंग सफेद है, उस ऊन पर अलग-अलग रंग चढ़ सकता है, लाल, हरा, बैंगनी, पीला, जो भी है। एक बार वो रंग उस पर चढ़ जाता है तो वो रंग मिटता नहीं है। लेकिन यशायाह नबी के माध्यम से प्रभु ये आश्वासन देते हैं, तुम्हारे पाप सिंदूर की तरह लाल क्यों ना हो, वे हिम की तरह उज्जवल हो जाएँगे। यदि पर, प्रभु परमेश्वर हमें क्षमा देंगे, हम उनके अंदर वो क्षमता है कि वो हमारे सारे पापों को हमसे निकाल लेंगे, हमें हिम की तरह, बर्फ की तरह सफ़ेद बना देंगे। वे किरमिच की तरह मटमैले क्यों ना हो, वे ऊन की तरह श्वेत हो जाएँगे। और इसीलिए प्रभु अपने मुख्य बात क-, को कहते हैं, तुम आज्ञा पालन स्वीकार करो। आज्ञा पालन स-, जो स्वीकार करोगे तो भूमि की उपज खाकर तृप्त हो जाओगे। तो भोजन हम सबका बुनियादी अधिकार है, बुनियादी ज़रूरत है, और भोजन तभी हमें मिलेगा जब हम ईश्वर की आज्ञा का पालन करेंगे। और आगे यशायाह नबी ये चेतावनी देते हैं, यदि तुम अस्वीकार कर विद्रोह करोगे तो तलवार के घाट उतार दिए जाओगे।
ये प्रभु अपनी ये वाणी सुनाते हैं कि जो आज्ञा का उल्लंघन करेंगे उनके साथ प्रभु न्याय करेंगे, प्रभु उनसे बदला लेंगे और उनके पाप का ज़रूर परिणाम निकलेगा। लेकिन प्रभु का बुलावा है कि हम प्रायश्चित करें, पुण्य के रास्ते पर चले। आज के सुसमाचार में प्रभु यीशु हमें चार प्रकार के पापों के बारे में बताते हैं। पहले वे कहते हैं कि शास्त्री और फरीसी मूसा की गद्दी पर बैठे हैं और इसीलिए उनके कहने का अनुसरण करना, उनके उपदेशों को सुनना और उसका अनुसरण करना जरूरी है। लेकिन आगे प्रभु यीशु कहते हैं कि उनके कर्मों का अनुसरण ना करो। और चार प्रकार के ऐसे पापों की वो सूची देते हैं जो तथाकथित धर्मी लोग करते हैं। सबसे पहले कि वे कहते तो हैं पर करते नहीं। हम सभी अनुभव करते हैं कि हम अपने जीवन में कितनी बार पुण्य के बारे में बोलते हैं और लेकिन उस मार्ग पर चलने में हम हिचकते हैं। मैं दूसरों को उपदेश देता हूं, लेकिन बहुत बार दूसरों की उदारता की बात तो कहता हूं, लेकिन स्वयं उदार बनने में मुझ में हिचक होती है और स्वार्थ मुझ में हावी हो जाता है। दुनिया को बदलने की नसीहत शायद मैं देता हूं, लेकिन खुद को बदलने में समय लगता है। प्रभु यीशु आगे ये कहते हैं कि वे भारी बोझ बांध कर लोगों के कंधों पर ला देते हैं, परंतु स्वयं उंगली से भी उन्हें उठाना नहीं चाहते। दूसरों से पूर्णता की आशा मैं करता हूं, लेकिन अपने ही काम को सही ढंग से नहीं कर पाता हूं और उसमें रुचि नहीं दिखाता हूं। मैं कितनी बार दूसरों से उनके कर्तव्यों को सही निभाने का उपदेश देता हूं, लेकिन अपनी जिम्मेदारियों के प्रति सचेत नहीं रहता हूं। कितनी बार मैं दूसरों से पवित्र जीवन जीने की बात करता हूं, लेकिन स्वयं भ्रष्ट जीवन, अपवित्र जीवन जीने के मार्ग पर चलता हूं। आगे प्रभु यीशु कहते हैं, धर्मी लोग ध्यान आकर्षित करने के लिए काम करते हैं। तो धर्म ईश्वर के साथ जोड़ने का एक माध्यम है, लेकिन बहुत सारे लोग धर्म का उपयोग अपने को महिमा देने के लिए करते हैं। धर्म के माध्यम से अपनी महिमा को बढ़ाते हैं। इसीलिए धर्म के नाम पर लोग सेना बनाते हैं, धार्मिक सेना, और धर्म के नाम पर युद्ध करते हैं, लड़ाई करते हैं। धर्म के नाम पर, आ, ऐसे संगठन बनाते हैं जो दूसरों को नीचे दिखाने के लिए, अपनी महिमा को बढ़ाने के लिए करते हैं। ये ईश्वर के मार्ग पर जाने का रास्ता नहीं है। इसके प्रति यीशु हमें चेतावनी देते हैं और साथ-साथ हमसे ये सवाल भी पूछते हैं। हम उदारता के कार्यों का नुमाइश जो लगाते हैं और ताकि हमारी लोकप्रियता बढ़े, और इसके प्रति प्रभु सचेत करते हैं। हम ऐसे कार्य भी करते होंगे कि लो-, जिसे लोग देखें और हमारी वाहवाही करे, आ, लेकिन प्रभु कहते हैं ये धर्म का कार्य नहीं है। और चौथी बात है कि लोग भोजों में प्रमुख स्थानों पर और सभागृहों में प्रथम आसनों पर विराजमान होना चाहते हैं। बाजारों में प्रणाम प्रणाम सुनना और जनता द्वारा गुरुवर कहलाना, ये सब उन्हें बहुत पसंद है। मेरे प्रिय भाइयों बहनों, पद पाना, सम्मान पाना, आदर पाना और बड़े स्थान पर बने रहना, कुर्सी को महत्व देना ताकि लोग हमारा आदर करे, नमस्कार करे और प्रणाम करे, हमें सलाम करे, ये इच्छाएँ जहाँ पैदा होती है हम धर्मी नहीं बनते हैं। प्रभु यीशु ये भी चाहते हैं कि वही मसीह है और उनके रास्ते पर, यानी विश्वसनीयता के रास्ते पर हम चले। हमारे अंदर द्वैतता ना हो, हमारे अंदर कपटाचार ना हो, हम कापट्य का जीवन ना जिए। जो विश्वसनीय प्रभु यीशु के, अ, शिष्य हैं उनसे यह आशा की जाती है कि वे स्वयं विश्वसनीय बने, कपटी जीवन ना जिए। ईमानदारी का जीवन जीना कठिन है, दिखावे का जीवन जीना आसान है, लेकिन कठिन जीवन जीने में ही, जीवन की कठिनाइयों से गुजरने पर ही ईश्वर की कृपा मिलती है। दुख, तकलीफ और कष्टों में ईश्वर की करुणा को हम बहुतायत से अनुभव करते हैं। प्रभु यीशु चाहते हैं, वो कहते हैं कि तुम लोगों में से सबसे जो बड़ा है वो तुम्हारा सेवक बने। हम अपने आप को किसी भी तरीके से आचार्य और गुरुवर कहलाना आ, की अनुमति दूसरों को ना दे। हम सभी आपस में भाई बहन हैं, हम सभी का भ्रातृत्व बना रहे। भ्रातृत्व को जिंदा रखने के लिए ज़रूरी है कि हम एक दूसरे के सम्मुख सेवक की जिम्मेदारी को निभाए। और इसीलिए प्रभु यीशु कहते हैं, जो अपने को बड़ा मानता है वो छोटा बनाया जाएगा, और जो अपने को छोटा मानता है वो बड़ा बनाया जाएगा। धर्म के मार्ग पर चलने वालों के लिए, हम सबों के लिए ये बड़ी चुनौती है कि हम विनम्रता के मार्ग पर विनयशील बनकर न्याय के लिए, एक दूसरे की सेवा के लिए कार्य करें और स्वयं की प्रसिद्धि के लिए नहीं, ईश्वर की महिमा के लिए निरंतर संघर्ष करें। आइए हम प्रार्थना करें। ए सर्वशक्तिमान प्रेमी पिता ईश्वर, हम धन्यवाद देते हैं हमारे प्यारे प्रभु यीशु के लिए, जो हमारे जीवन का सबसे बड़ा आदर्श है, हमारा स्रोत है, हमारा लक्ष्य है। प्रभु हमें कृपा दे कि यीशु के मार्ग पर, विनम्रता के मार्ग पर, सेवा के मार्ग पर हम चले और धर्म के मार्ग पर चलते हुए हम अहंकार और दिखावा और कापट्य के शिकार कभी ना बने, बल्कि तेरी महिमा के लिए सेवा करते हुए हम जीवन जी सके। ये प्रार्थना करते हैं क्रिस्त हमारे प्रभु के द्वारा, आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।